इंसाफ में और फैसले में फर्क होता है। ये फैसला हुआ है। जी।
रामपुर के कद्दावर नेता आज़म खान को एमपी एमएलए कोर्ट ने सात साल की सज़ा सुनाई है। आज़म खान के साथ ही उनकी पत्नी तंजीन फातिमा और उनके पुत्र अब्दुल्ला आज़म को सात सात साल की सज़ा सुनाई गई है। रामपुर की कोर्ट ने अब्दुल्ला आज़म के फर्जी जन्म पत्र के केस में तीनों को दोषी ठहराते हुए ये सज़ा सुनाई है। एमपी एमएलए कोर्ट के फैसले के बाद आज़म खान फिर से जेल की सलाखों के पीछे पहुँच गए हैं। आज़म खान को सज़ा सुनाए जाने के बाद कहा कि फैसले और न्याय में अंतर होता है। ये फैसला हुआ है, न्याय नहीं। उधर समाजवादी पार्टी भी आज़म खान के समर्थन में खुलकर आ गई है। पहले सपा प्रमुख अखिलेश यादव ने आज़म की सज़ा पर प्रतिक्रिया व्यक्त करते हुए कहा कि उन्हें मुसलमान होने की सज़ा मिल रही है। अखिलेश ने एक्स पर पोस्ट कर कहा, आज़म खान और उनके परिवार को निशाना बनाकर समाज के एक हिस्से को डराने का जो खेल खेला जा रहा है, उसे जनता देख और समझ रही है। अखिलेश ने इसे राजनीतिक साजिश बताते हुए कहा कि इंसाफ के दरवाजे खुले हुए हैं। सत्ताधारी भारतीय जनता पार्टी पर निशाना साधते हुए अखिलेश ने कहा कि जुल्म करने वाले याद रखें, नाइंसाफ़ी के खिलाफ एक अदालत आवाम की भी होती है। शिवपाल यादव ने भी एक्स पर आज़म खान हैशटैग के साथ एक शायरी पोस्ट की। आफताब छुप गया तो क्या गम, सुबह नव ज़रूर आएगा। शर्त बस यही है कि वक्त का थोड़ा इंतज़ार कीजिए। अखिलेश यादव, शिवपाल के साथ ही समाजवादी पार्टी के तमाम नेता खुलकर आज़म खान के समर्थन में आ गए हैं। अब सवाल ये भी उठ रहे हैं कि आज़म खान, उनकी पत्नी और बेटे को सज़ा सुनाए जाने के बाद यूपी की सियासत में इतना बवाल क्यों मच गया है? सपा के लिए उनका समर्थन ज़रूरी है या मजबूरी है? दरअसल आज़म खान सपा की स्थापना के समय से ही पार्टी से जुड़े हुए हैं। नौ बार के पूर्व विधायक आज़म यूपी के सपा के सरकारों में नगर विकास जैसे महत्वपूर्ण विभाग के मंत्री रहे हैं। उनकी गिनती सपा सरकार के सबसे ताकतवर मंत्रियों में से होती है। सत्ता परिवर्तन के बाद आज़म के सितारे गर्दिश में आ गए हैं और एक के बाद एक उनके खिलाफ सौ से अधिक केस दर्ज हो गए। आज़म खान को 27 महीने जेल में गुजारने के बाद सुप्रीम कोर्ट ने जमानत दी थी। आज़म के खिलाफ एक्शन के विरोध में सपा कोई आंदोलन खड़ा करने में विफल रही थी। अखिलेश यादव की उदासीनता को लेकर भी सवाल उठे हैं।
चर्चा तो ये तक शुरू हो गई कि आज़म के मामले में अखिलेश की उदासीनता को लेकर मुस्लिम मतदाता नाराज़ है। मुस्लिमों की नाराज़गी की खबर सामने आई तो यूपी चुनाव से एक साल पहले अखिलेश सड़क पर उतरे और आज़म के समर्थन में रामपुर से साइकिल यात्रा शुरू की थी। अखिलेश इस बार आज़म के मामले में अधिक संजीदा नजर आ रहे हैं। इसे लोकसभा चुनाव से जोड़कर भी देखा जा रहा है। लोकसभा चुनाव में महज कुछ महीनों का ही समय बचा है। ऐसे में अखिलेश मुस्लिम वोट बैंक को नाराज करने का खतरा मोल नहीं लेना चाहते। यादव के साथ मुस्लिम सपा का बेस्ट वोट रहा है। azamkhan सपा के सबसे बड़े मुस्लिम चेहरे हैं और मुस्लिम मतदाताओं पर उनकी गहरी पकड़ भी मानी जाती है। कभी यूपी में पार्टी का मुस्लिम चेहरा रहे मुख्तार अंसारी और अतीक अहमद जैसे चेहरे पार्टी के पास रहे नहीं। मुख्तार अंसारी और उनके भाई अफजल अंसारी ने सपा छोड़ने के बाद कौमी एकता दल नाम का अलग पार्टी बना ली थी। मुख्तार जेल में है तो अफजल को भी एक मामले में सजा सुनाए जाने के बाद संसद की सदस्यता गंवानी पड़ी थी। अतीक अहमद की हत्या हो चुकी है। उत्तर प्रदेश की आबादी में मुस्लिम समाज की भागीदारी करीब 20 फीसदी है। रिपोर्ट्स के मुताबिक सूबे में लोकसभा की 80 में से 30 सीटें ऐसी हैं जहां अल्पसंख्यक आबादी खासकर मुस्लिम की तादाद अच्छी है। पूर्वी उत्तर प्रदेश में मऊ और आजमगढ़ समेत करीब 30 लोकसभा सीट ऐसी हैं जिनका परिणाम निर्धारित करने में मुस्लिम मतदाता अहम भूमिका निभाते हैं। यूपी के मुस्लिम वोट बैंक कभी सपा का कब्जा माना जाता था, लेकिन अब तस्वीर बदल गई है। असदुद्दीन ओवैसी की पार्टी ऑल इंडिया मजलिस ए इत्तेहादुल मुस्लिम यानी एआईएमआईएम भी सूबे की सियासत में दस्तक दे चुकी है, तो वहीं बीजेपी, बसपा, कांग्रेस जैसी पार्टियां भी मुस्लिम वोट बैंक पर नजर गड़ाए बैठी हैं। विधानसभा चुनाव में सर्वे रिपोर्ट्स के मुताबिक मुस्लिम मतदाताओं ने सपा के पक्ष में मतदान किया था। ऐसे में पार्टी के सामने इस वोट बैंक को सहेज कर साथ रखने की चुनौती भी है। Bureau report, MG media news.